केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah लखनऊ दौरे पर आ रहे हैं। Amit Shah CAA को लेकर jan jagran abhiyan के तहत बड़ी रैली करेंगे। रामकथा पार्क के बंगला बाजार में रैली आयोजित की गई है। उनके साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, डॉक्टर दिनेश शर्मा समेत कई वरिष्ठ नेता भी लोगों को संबोधित करेंगे। तो BJP इस वक्त पूरे देश में CAA पर जन जागरूकता रैली कर रही है और लोगों को इस कानून के बारे में बता रही है। तो आपको बता दें कि आज इसी कड़ी में लखनऊ पहुंचेंगे गृहमंत्री Amit Shah, जहां वो इस रैली का हिस्सा बनेंगे और इस रैली के जरिए लोगों को जागरूक करने की कोशिश CAA के बारे में। तो जो भ्रम की स्थिति बनी हुई है, उस भ्रम की स्थिति से पर्दा उठाने के लिए लगातार BJP की तरफ से ये कवायद जारी है। तो लखनऊ में इस बड़ी रैली का आयोजन रामकथा पार्क के बंगला बाजार में किया गया है। तो रैली को भव्य बनाने के लिए तैयारियां जो है वो पूरी हो चुकी है और अब इंतजार गृहमंत्री Amit Shah का। तो Amit Shah के संबोधन का कार्यक्रम यहाँ पर है और इस बड़ी रैली को संबोधित करते हुए CAA के बारे में वहां मौजूद लोगों को जानकारी गृहमंत्री Amit Shah की तरफ से दी जाएगी। तो सी एम योगी, दोनों डिप्टी सी एम इस दौरान मौजूद रहेंगे। यू पी BJP अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह भी इस रैली में मौजूद रहेंगे। तो छह रैलियां BJP यू पी में करेगी और इन रैलियों के जरिए CAA के बारे में जानकारी। तो लगातार जिस तरह से विपक्षी दल इस कानून का विरोध कर रहे हैं और लगातार लोगों में भी कुछ चुनिंदा लोग हैं जिनकी तरफ से इस बिल को, इस कानून को लेकर नाराजगी जाहिर की जा रही है, उसी भ्रम की स्थिति से पर्दा उठाने के लिए BJP की तरफ से कदम उठाए जा रहे हैं और लोगों के बीच जाकर उन्हें इस कानून की जानकारी दी जा रही है। और इसी कड़ी में आज लखनऊ में गृहमंत्री Amit Shah की ये बड़ी रैली और इस रैली के जरिए लोगों में जो भ्रम की स्थिति इस कानून को लेकर बनी हुई है उससे पर्दा उठाने की कोशिश। तो रैली को लेकर तमाम तैयारियां यहां पर कर ली गई हैं। लोगों के पहुंचने का सिलसिला जो है वो शुरू हो गया है, लेकिन देखना होगा क्योंकि जिसकी उम्मीद जताई जा रही है कि इस रैली में बड़ी संख्या में लोग भी पहुंचेंगे, रैली का हिस्सा बनेंगे।
उत्तर प्रदेश में CAA के समर्थन में भाजपा एक बहुत बड़ी रैली करने जा रही है, जिसमें देश के गृह मंत्री Amit Shah भाग लेंगे, वह अपना उद्बोधन भी करेंगे। इसी के साथ पिछले कई वर्षों से शरणार्थी का जीवन जी रहे तिरपन लोगों को देश की नागरिकता भी वह अपने हाथों से देंगे। आज वो यहाँ पर जब आएंगे तो सबसे पहले ये जो तिरंगा झंडा आप देख रहे हैं, इस तिरंगा झंडा को यहाँ वो ध्वजारोहण करेंगे। अभी ये रिहर्सल के तौर पर यहाँ पर झंडे का ध्वजारोहण किया गया है। दो दिन पहले ही यहाँ पर ये स्तंभ स्थापित किया गया था। आप एक चीज़ देख रहे होंगे कि भाजपा की इस रैली में CAA के समर्थन में जो रैली आयोजित हो रही उसमें लगातार भाजपा के झंडों के बीच में तिरंगे का भी, यानी कि राष्ट्रीय ध्वज को भी फहराया गया है। एक मैसेज देने की कोशिश की जा रही है, राष्ट्र को एक संदेश देने की कोशिश की जा रही है कि ये जो CAA की रैली है वो किसी के विरोध में नहीं है, बल्कि राष्ट्रहित में है। जो घुसपैठिए हैं उनको बाहर निकालना है। लेकिन देश के जितने भी लोग हैं जो पिछले कई पीढ़ियों से यहाँ रह रहे हैं, जिनका अपना यहाँ पे नागरिकता है, जो वोट भी दे रहे हैं, जिनके पास अपने प्रमाण पत्र हैं, उनको किसी तरह से घबराने की जरूरत नहीं है। विरोधियों के हर उस सवाल का जवाब देने की कोशिश आज इस मंच से की जाएगी जिसमें विरोधी लगातार भाजपा को CAA के मुद्दे पर घेरने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे साथ हैं यहाँ पर व्यवस्था देख रहे हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप लोग कहाँ से आए हुए हैं और अवध क्षेत्र में कितने जिलों से लोगों को बुलाया गया और लगभग कितने लोग यहाँ पर आज रैली में आएंगे।
भाई साहब, अभी तक आप लोगों ने विरोध की नौटंकी देखी है, अब समर्थन का सैलाब देखिए। ये कुछ चाटुकार लोग लोगों में भ्रम फैला रहे हैं कि CAA से ये नुकसान हो जाएगा, वो नुकसान हो जाएगा, जो लोग समझदार नहीं हैं। हमारे वॉलंटियर और कार्यकर्ता गांव स्तर पर जा रहे हैं और लोगों को समझा रहे हैं कि इसके क्या क्या फायदे हैं और इसका यहाँ के मूल नागरिक से कोई मतलब ही नहीं है। इन लोगों के पास कोई मुद्दा नहीं बचा है, तो ये लोग इधर उधर लोगों को बहका रहे हैं। तो अभी हम लोग टोलियों में जाकर के गांव-गांव, शहर-शहर सबको समझा रहे थे। अब जो हमारे मुख्य कार्यकर्ता और मुख्य लोग हैं उनको पूरे अवध मंडल के सत्रहों जिलों से लोग आ रहे हैं।
अवध मंडल के सत्रह जिले हैं, उन सत्रह जिलों से लोग आ रहे हैं और आपका दावा है भाजपाइयों का कि ये रैली नहीं है, ये सैलाब है और इससे एक संदेश देने की कोशिश की जाएगी पूरे प्रदेश को। आर नाइन लखनऊ से कैमरा पर्सन प्रियांशु के साथ आदित्य द्विवेदी।